हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope सभी अच्छे होंगे, सभी बहुत खुश होंगे, मज़े में होंगे। तो हो गई है मेरी यात्रा की शुरुआत। तो हम जा रहे हैं अभी चांदखेड़ी। हम लोग मतलब हम लोग निकले थे नाइट में बारह बजे। तो नाइट में बारह बजे हम लोग पहुँचे निकले थे तो हम सुबह छः बजे चांदखेड़ी पहुँच गए थे, जो राजस्थान में ही है, कोटा के पास। तो वहाँ से फिर हम लोग खाना वाना खा के, दर्शन करके, सब करके फिर हम लोग दिन में निकले थे। तो अब हम सीधा जा रहे हैं एमपी में सोनागिर, जो ग्वालियर के पास में है वहाँ पर। तो वहाँ के मतलब बीच का ये रास्ता है, तो वहाँ का मैंने थोड़ा सा शूट किया था। कितनी अच्छी सी पहाड़ियाँ वगैरह, बहुत ही अच्छा सा व्यू आ रहा था। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। और साथ में मेरे मौसी मौसा जी भी थे, पापा मम्मी भी थे। मौसा जी मेरे बहुत ही आ, मतलब खुश मिजाज आदमी हैं, बहुत ही आ, मतलब हमेशा खुश ही रहते हैं। दूसरों को हंसी मजाक करवाना ये सब। तो हमारा सफ़र कैसे कट गया हमको पता ही नहीं चला। तो इस तरह से बहुत ही हंसते खेलते दर्शन करते ये सब करते हुए हमारे दस से ग्यारह दिन कहीं निकल गए, हमें बिल्कुल भी पता नहीं चला। लेकिन थकान जो हुई है ना भाई पूछो मत, इतनी ज़्यादा थकान हो गई है। तो ये देखिए, ये पिक है सोनागिर का। सारी जगह पे मैं आपको शूट करके मैं नहीं दिखा पाऊँगी क्योंकि यात्रा करने में इतने ज़्यादा बिजी रह जाते हैं ना, इतने सारे मंदिर होते हैं हर जगह, तो दर्शन करना वगैरह उन सब में। तो ये पहाड़ चढ़ के और उसके बाद हम उतर रहे हैं, उस टाइम का वीडियो है। तो मम्मी ने नीयू को कंधे पे उठा के रखा हुआ है, नीयू चढ़ती नहीं है तो उसको उठा उठा के ही हम लोगों को चढ़ना पड़ा था। और ये देखिए बिल्कुल पहाड़ी के ऊपर का व्यू है, एक कुंड बना हुआ है बहुत बड़ा सा उसका। तो जो जैन लोग हैं मेरे व्यूअर्स, उनको तो पता ही होगा, अगर उन्होंने सोनागिर की यात्रा की है तो वो वक्त कैसा है क्या है। देखिए पीछे छोटे-छोटे से मंदिर आपको दिख रहे हैं ना, काफ़ी बड़े-बड़े मंदिर थे वो, लेकिन व्यूज़ मतलब पीछे से मैंने लिया है फ़ोटो बहुत दूर से, तो इसे ऐसा ही लग रहा था कि छोटे-छोटे मंदिर है। और ये था हमारा यात्रा ग्रुप, मम्मी पापा मौसी मौसा जी और हम दोनों न्यू। तो ये जब मॉर्निंग में हम वंदना करने के लिए जा रहे हैं उसका पिक है।
I know what.
और सोनागिर में हम नाइट में रुके थे, सुबह हमने वंदना की और फिर दिन में हम वहाँ से निकले थे। तो हम लोग रात में पहुँचे झांसी, जो यूपी में है। तो ये झांसी सिटी का व्यू है। वहाँ पे हम लोग पहुँचे थे करीब नौ दस, नौ, साढ़े नौ हो गए थे हमको। और उसके बाद बिल्कुल अननोन एरिया ही होते हैं, कभी जाने का काम तो पड़ता नहीं है, तो हम लोगों को धर्मशाला वगैरह ढूंढने में टाइम लग गया था। तो वहाँ पे रूम हम लोगों ने लिए और उसके बाद ये मॉर्निंग में अभिषेक वगैरह किया उन्होंने।
पोज दो। <laughs> ये बीच रास्ते में मावा बनाते हुए <laughs> और ये बिना गैस की चाय पत्ती चाय बनाते हुए। <laughs>
ले खाना ले ले ना।
ये नियो, ये नियो मिट्टी का जूस बनाते हुए। क्या बना रही है नियो? क्या बना रही है? किसका? मिट्टी का जूस कौन पिएगा? ठीक है, यूं सबको बेस्ट ऑफ लक कर दे, ऐसे कर दे।
और देखिए हमने अपनी गाड़ी को कैम्पर वैन बना दिया। जैसे कि मैं वीडियोस देखती हूँ काफ़ी सारे लोगों के जो कैम्पर वैन में घूमते हैं, जैसे घुमक्कड़ बग्स हैं, हिमाचली कपल हैं, इन लोगों को तो मैं देखती ही हूँ हमेशा, मुझे बहुत पसंद है कैम्पर वैन वगैरह। लेकिन ये शौक़ भी हमने पूरा कर लिया। हम छोटा सा ये गैस सिलेंडर अपने साथ लेके गए थे। हमने रास्ते में ही एक गांव आया था तो दूध ले लिया था और हमने गाड़ी रोकी और वहाँ पे ही हमने चाय दूध वगैरह बनाया, हल्का फुल्का हमारे पास जो सूखा नाश्ता था वो किया और फटाफट से सब समेट के और हम फिर से निकल गए हैं अपनी जर्नी पर। तो अब हम लोग पहुँच गए हैं कुंडलपुर। कुंडलपुर वाले बड़े बाबा बहुत मतलब सारे लोग जानते होंगे, अगर जो जैन हैं वो तो सारे ही जानते ही हैं, और अगर एमपी से तो अगर नॉन जैन भी मुझे देख रहे हैं तो वो भी जानते हैं कि कुंडलपुर के बड़े बाबा आ, मतलब जैनों के कितने ज़्यादा लोग मानते हैं वहाँ पर। तो ये है।
इसलिए बाबा तेरी आरती करो, आरती करो, आटो मेरी तगड़े के आरती करो, बाजे छम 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 छमा छम बाजे घुंघरू।
और उसके बाद काफ़ी लंबा कम से कम साढ़े चार सौ किलोमीटर का सफ़र तय करके हम पहुंच गए डोंगरगढ़। हाँ, वहाँ पर हमारे आचार्य श्री विद्यासागर जी महाराज हैं और उनके दर्शन करना मतलब बहुत बड़ी बात हो गई हमारे लिए। हम लोग तो इस युग के भगवान मानते हैं उन लोग, इन महाराज को, तो उनके दर्शन हम लोगों ने किए। और उसके बाद हम लोग रूम पे आ गए और इस बार हम बना रहे हैं पोहा, क्योंकि अभी हमको फिर आगे लंबा सफ़र करना है, तो अगर खाना मिले ना मिले कोई भरोसा नहीं है, तो बीच रास्ते में गाड़ी रोकें तो पता नहीं कहीं छाया मिले ना मिले, इसलिए हमने आठ साढ़े आठ बजी थी और हमने ढेर सारे पोहे बना दिए ताकि पेट भर के सब लोग नाश्ता कर ले और उसके बाद ही हम लोग यहाँ से निकलेंगे।
तो मैं और पापा दोनों मिलकर बना रहे हैं पोहा। घर पर तो हम लोग कुकिंग करते ही हैं, लेकिन बाहर मतलब इन ये सारे काम करने का अलग ही मज़ा है, काफ़ी अलग ही एक्सपीरियंस रहता है रोड पर ये सब बनाना या कोई भी धर्मशाला के रूम में ये सब काम करना। एक जगह तो ऐसा हुआ था ना कि हम लोगों को सिलेंडर देख के मना भी कर दिया था कि आप लोग सिलेंडर यूज़ नहीं कर सकते। फिर हमने बोला था, थोड़ी सी रिक्वेस्ट भी करी कि हमारे पास छोटी बेबी है तो उसके लिए दूध वगैरह बनाना पड़ता है। वैसे नाश्ता वगैरह हमने हर जगह नहीं बनाया था, ग्यारह दिन में सिर्फ तीन बार ही हमने नाश्ता बनाया था। तो नीयू के लिए दूध वगैरह चाहिए होता है और पापा भी बाहर की चाय कम ही प्रीफर करते हैं, तो उनके लिए चाय भी बनानी ही होती थी, तो इसलिए हम ये सब चीज़ें साथ में लेके गए थे। और ये जो आप भीड़ देख रहे हैं ना, ये आचार्य के पड़गाहन की भीड़ है। मतलब सिर्फ तीन साधु है, लेकिन पड़गाहन के लिए देखिए कितने भीड़ है। अब पड़गाहन क्या होता है ये तो जो जैन होते हैं उनको पता ही है। हमारे आचार्य आहार के लिए निकलते हैं, मुनि महाराज जो होते हैं, तो उनको इस तरह से पड़गाहन किया जाता है। और ये वीडियो है ललितपुर के एक जैन मंदिर का, जिसका नाम है अभिनंदनोदय तीर्थ। इसका पुराना नाम क्षेत्रपाल मंदिर था और अभी इसका जीर्णोद्धार हो गया है और काफ़ी अच्छा मंदिर ये बनाया है। पूरी यात्रा में सबसे अच्छा मंदिर यही मुझे लगा। सारे ही मंदिर बहुत अच्छे थे, लेकिन जो बोलते हैं ना कि सबसे अच्छा, तो वो है ये पांच मंजिल मतलब गुफा में बने हुए थे। और ये हैं हम सफ़र के एंड में जो हम लोग प्रतिष्ठा में गए थे ढाई दीप जिनायतन इंदौर में, वो ये मंदिर है। यहाँ पे हमने एक प्रतिमा जी स्थापित करी थी। तो आज का ये व्लॉग मैं आप यहीं पे एंड करती हूँ। आपको मेरी यात्रा का ये छोटा सा व्लॉग कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना।
चालीस में नहीं लेंगे, पचास में हुआ तो फिर नहीं लेते हम।
तो आपको अगर ये व्लॉग ज़रा भी पसंद आया हो मेरी यात्रा का, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। जल्द ही लौटूंगी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.